नमस्कार, मैं दीपिका मिश्रा आप सभी लोगों का बालाजी ऑनलाइन क्लासेस में स्वागत करती हूँ। आज हम CLASS 7 HINDI 2nd वर्तिका में पार्ट 13 है हमारा संधि और समास, ये चैप्टर पढ़ेंगे। संधि और समास के द्वारा शब्दों की रचना होती है। संधि क्या होता है? दो वर्णों या ध्वनियों के संयोग से होने वाले विकार को संधि कहते हैं। जैसे सुर प्लस इंद्र सुरेंद्र, महा प्लस उत्सव महोत्सव। संधि विच्छेद, संधि युक्त शब्दों को अलग-अलग करके लिखना ही संधि विच्छेद कहलाता है। जैसे शिक्षालय, शिक्षा प्लस आलय, प्रत्येक, प्रति प्लस एक। संधि के भेद, संधि तीन प्रकार की होती है, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। स्वर संधि, स्वर के साथ स्वर का मेल होने पर जो विकार होता है उसे स्वर संधि कहते हैं। ये पांच प्रकार की होती है, दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि। दीर्घ संधि, यदि ह्रस्व छोटा आ छोटी छोटा उ या दीर्घ बड़ा आ बड़ी बड़ा उ स्वर के बाद समान स्वर ही आए तो दोनों मिलकर सवर्ण दीर्घ अर्थात बड़ा आ बड़ी बड़ा उ हो जाते हैं। जैसे मतानुसार, मत प्लस अनुसार, अगर हम नियम देखते हैं तो छोटा आ और छोटा आ मिलकर बड़ा आ हो जाते हैं। हिमालय, हिम प्लस आलय, छोटा आ और बड़ा आ मिलकर के बड़ा आ हो जाते हैं। चिकित्सालय, चिकित्सा प्लस आलय, मतलब बड़ा आ और बड़ा आ मिलकर के बड़ा आ हो जाते हैं। कवींद्र, कवि प्लस इंद्र, छोटी ई और बड़ी ई मिलकर के बड़ी ई हो जाते हैं। गुण संधि, यदि छोटा आ या बड़ा आ के बाद छोटी ई या बड़ी ई आए तो ए, छोटा उ या बड़ा उ आए तो ओ और ऋ आए तो अर हो जाता है। जैसे नागेंद्र, नाग प्लस इंद्र, छोटा आ और छोटी ई मिलकर के ए हो गए। नरोत्तम, नर प्लस उत्तम, छोटा आ और छोटा उ मिलकर के ओ हो गए। महर्षि, महा प्लस ऋषि, बड़ा आ और ऋ मिलकर अर हो गया। वृद्धि संधि में क्या होता है? यदि छोटा आ अथवा बड़ा आ के बाद ए या ए आए तो ए, ओ या औ आए तो औ हो जाता है। जैसे सदैव, सदा प्लस एव, बड़ा आ और ए मिलकर के ए हो गए। महोषध, महा प्लस औषध, बड़ा आ और औ मिलकर औ हो गए। यण संधि में क्या होता है? यदि छोटी ई बड़ी छोटा उ बड़ा उ ऋ के बाद कोई असमान स्वर आए तो छोटी ई बड़ी ई का आधा या, छोटा उ और बड़ा उ का आधा वा और ऋ का आधा रा हो जाता है। जैसे अत्यल्प, अति प्लस अल्प, छोटी ई और छोटा आ मिलकर बन गए या। प्रत्येक, प्रति प्लस एक, छोटी ई और ए मिलकर बन गए ये।
स्वागतम, सु प्लस आगतम, छोटा उ और बड़ा आ मिलकर बन गए वा। पित्राज्ञा, पितृ प्लस आज्ञा, रिर और आ मिलकर बन गया रा। अयादि संधि में क्या होता है? ए, ऐ, ओ, औ के बाद यदि कोई अन्य स्वर आए तो इनके स्थान पर क्रमशः ऐ, आय, अ तथा आव हो जाता है। जैसे नयन, ने प्लस अन, ए और आ मिलकर बन गया ऐ। भवन, भो प्लस अन, ओ और आ मिलकर बन गया अ। पावक, पौ प्लस अक, औ प्लस आ मिलकर बन गया आओ। व्यंजन संधि में क्या होता है? यदि पहले शब्द के अंत में व्यंजन हो और दूसरे शब्द के आदि में व्यंजन या स्वर हो तो इससे जो मेल होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। व्यंजन संधि के नियम, यदि आधा का, चा, टा, ता, पा के बाद किसी वर्ग का तीसरा या चतुर्थ वर्ण आए या या, रा, ला, वा या कोई स्वर आए तो का, चा, टा, ता, पा के स्थान पर अपने ही वर्ग का तीसरा वर्ण हो जाता है। जैसे दिग्दर्शन, अगर हम इसका संधि विच्छेद करते हैं तो ये टूटता है दिक प्लस दर्शन, मतलब आधा का और दा मिलकर के क्या बन गया? आधा गा। जगदीश, जगत प्लस ईश, आधा ता और बड़ी ई मिलकर बन गए दी। दूसरा नियम, यदि आधा का, चा, टा, ता, पा के बाद ना या मा आए तो का, चा, टा, ता, पा अपने वर्ग में पंचम वर्ण में बदल जाता है। जैसे वांगमय, अगर हम इसका संधि विच्छेद करते हैं तो ये टूटता है वाक प्लस मय, मतलब आधा का और माँ मिलकर बन गया अंगा, वांगमय। षणमुख, सट प्लस मुख, तो टा और माँ मिलकर बन गया ड़ा। विसर्ग संधि, विसर्ग के बाद स्वर अथवा व्यंजन आने से जो विकार होता है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। जैसे निश्चय, निह प्लस चय, मनोरथ, मनाह प्लस रथ। समास, समास क्या होता है? आपस में संबंध रखने वाले दो या दो से अधिक पदों के मेल को समास कहते हैं। जैसे प्रत्येक दिन, या हम इसको क्या बोले, प्रतिदिन। समास विग्रह, जब समस्त पद को एकाधिक शब्दों में तोड़ दिया जाता है तो उसे समास विग्रह कहते हैं। जैसे राम राज्य, मतलब राम के राज्य जैसा राज्य। समास के प्रकार, समास निम्नलिखित प्रकार के होते हैं। अव्ययी भाव समास, जिसमें पहला पद प्रधान और अव्यय होता है तथा समस्त पद क्रिया विशेषण बन जाता है, उसे अव्ययी भाव समास कहते हैं। जैसे आमरण मतलब मरण तक, गांव गांव प्रत्येक गांव, आसमुद्र मतलब समुद्र तक, दिनों दिन दिन ही दिन।
तत्पुरुष समास, जिस समास में उत्तर पद प्रधान होता है तथा प्रथम प्रथम पद प्राय संज्ञा होता है और समास करते समय उसके विभक्ति चिन्हों का लोप कर दिया जाता है, उसे तत्पुरुष समास कहते हैं। जैसे गगन चुंबी, अगर हम इसका समास विग्रह करते हैं तो गगन को चूमने वाली, रोगग्रस्त, रोग से ग्रस्त, यश प्राप्त, यश को प्राप्त, अकाल पीड़ित, अकाल से पीड़ित। नेक्स्ट, द्विगु समास, जिस समास में पूर्व पद संख्यावाची संख्यावाची विशेषण हो तथा समस्त पद से समुदाय का बोध हो, वहां द्विगु समास होता है। जैसे दो पहर, समास विग्रह करते हैं मतलब दो पहरों का समूह, त्रिगुण, तीन गुणों का समूह, पंचवटी, पांच वटों का समूह। द्वंद्व समास, जिस समास में दोनों पद प्रधान हो, दोनों पदों के बीच प्रायः समासिक चिन्ह मतलब डैश लगा रहता है तथा विग्रह करने पर और या एवं लगाना पड़ता है, उसे द्वंद्व समास कहते हैं। जैसे रात दिन, रात और दिन, माता पिता, माता और पिता, घर द्वार, घर और द्वार, दूध दही, दूध और दही। तो इस प्रकार ये चैप्टर है बच्चों, संधि और समास। इस चैप्टर को बहुत अच्छे से पढ़िएगा, एक एक नियम अच्छे से पढ़िएगा जिससे आपको समझ में आ जाए। आपके सभी नोट्स स्कूल मित्रा पर अपडेट कर दिए गए हैं, वहां से अपने नोट्स में कॉपी कर लीजिएगा। अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.